दोस्तों आज मॉर्निंग में गैप डाउन ओपनिंग देखने को मिला, उसके बाद मार्केट थोड़ा सा रिकवर भी किया। ओके, तो देखिए कल के वीडियो में मैंने क्लियरली कहा था कि आज थोड़ी सी गिरावट रह सकती है ड्यू टू IT sector, क्योंकि कल ही IT में थोड़ा सा बियरिश दिख रहा था चार्ट के ऊपर, ठीक है, जिसका इंपैक्ट आपको देखने को मिला। और निफ्टी आज बिल्कुल गैप डाउन था, निफ्टी नहीं होल मार्केट ही गैप डाउन ओपन हुआ था, बट बाद में रिकवर भी हुआ। ओके, तो यहाँ पे मैं बोलना चाहूंगी कि चार्ट आपको ना सब कुछ पहले ही बोल देता है, ठीक है, तो चार्ट को फॉलो कीजिए, डेफिनेटली आपके पैसे बनेंगे, ठीक है। तो आज के इस वीडियो में बात करना चाहूंगी आज इंट्राडे में मार्केट ने किस तरीके का मूवमेंट दिखाया और कल निफ्टी बैंक निफ्टी किस तरीके का मूव दिखा सकता है, कौन से लेवल इंपॉर्टेंट होंगे, एवरीथिंग डिटेल में आप लोग वीडियो में बने रहिएगा। चैनल पे न्यू है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। दोस्तों यहाँ सबसे पहले बात करना चाहूंगी निफ्टी के बारे में। तो निफ्टी में एक रिकवरी देखने को मिला। ओके, यहाँ पे मैं एक बात आपको याद दिलाना चाहूंगी, क्या, तो वो थोड़ा सा आपको दिखाना चाहूंगी डेली टाइम फ्रेम का चार्ट। यहाँ पे देखिए मैंने क्या कहा था, जब निफ्टी यहाँ पे रेजिस्टेंस ब्रेकआउट दिखाया था तो हमने कहा था कि निफ्टी यहां से 26,400 से 26,500 जा सकता है, बट हो सकता है रिटेस्ट करने एक बार ये कहां पे आए, 25,000 के आसपास आ सकता है, ठीक है। तो ये क्या था, इसको रिटेस्ट मान सकते हैं, ये ऊपर जा सकता है कहां तक, स्लोली 26,400 से 26,500, लेकिन लेकिन कब, यदि कंटिन्यू 25,000 के ऊपर रहेगा then okay. तो यहां पे यदि ये 25,000 के लेवल को सस्टेन करता, ब्रेक नहीं करता है, तो इसको रिटेस्ट कंसीडर कर सकते हो और यहीं से आपका निफ्टी अगेन ऊपर जा सकता है, ठीक है। तो इसको ना एक हेल्दी आप इसको मान सकते हैं, मीन्स कि ये नीचे जो आया ना, ये रिटेस्ट आप इसको कंसीडर कर सकते हो, ठीक है। लेकिन कल का दिन काफी इंपॉर्टेंट है। कल निफ्टी को निफ्टी को यदि ऊपर जाना होगा तो इसको 25,250, 25,300 को क्रॉस करना होगा, उसके ऊपर सस्टेन करना होगा। ओके, तो आज ये कहां पे आया था रिटेस्ट करने के लिए, और मॉर्निंग में गैप डाउन के बाद इसने क्या किया आप देखोगे तो 15 टाइम फ्रेम पे यहाँ पे देखिए जो सपोर्ट था 25,100 के आसपास में, वहीं पे इसने क्या किया, यहाँ पे पैटर्न तो नहीं बनाया, बट आप देखोगे तो ट्रायंगल फॉर्म किया था, और ये ट्रायंगल मैंने आपको अपडेट कर दिया था कहाँ पे, पब्लिक Telegram चैनल पे। आप देख सकते हैं यहां से इसने लगभग 50-60 पॉइंट का अपसाइड मूव दिखाया। तो बार बार मैं यहाँ पे बोलना चाहूंगी, इंट्राडे के अंदर जब तक आपको आ, मतलब चार्ट पे कुछ कंफर्मेशन ना मिले तब तक ट्रेड ना बनाए। जब कंफर्मेशन मिले, आइदर कोई पैटर्न फॉर्म हो या फिर कोई चार्ट पैटर्न फॉर्म हो, मतलब ट्रायंगल हो, ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट हो, कुछ भी हो, then आप वहां पे ट्रेड बना सकते हैं। मैंने आपको Telegram पे अपडेट किया था दोस्तों। यहाँ पे देखिए nivesh academy ऑफिशियल नाम से पब्लिक Telegram चैनल है, आप चाहे तो उसको ज्वाइन भी कर सकते हैं। देखिए मार्केट ओपन होने के बाद आपको यहाँ पे सारा अपडेट मिल जाता है। ओके, यहाँ पे दोस्तों देखिए आज क्या हुआ, देखिए गैप डाउन हुआ, मैंने आपको यहाँ पे अपडेट कर दिया था, बैंक निफ्टी सपोर्ट के पास में था। इसके बाद बजाज फाइनेंस का ओपन लो सेम था, आफ्टर that Bajaj finance ने एक अच्छा अपसाइड मूव दिखाया। उसके बाद बात करेंगे दोस्तों बैंक निफ्टी का चार्ट अपडेट किया था। फिर देख सकते हैं बर्जर पेंट आज बहुत अच्छा मूव दिखाया, लगभग इसने 598 के आसपास का हाई लगाया है। ओके, रीजन क्या था यहाँ पे piercing pattern monthly time frame पे। इसके अलावा आप देखिए ये इस चार्ट की बात कर, कर रहे थे निफ्टी 50 मिनट पे क्या है ट्रायंगल, इसने ट्रायंगल का ब्रेकआउट दिखाया और मार्केट यहाँ से ऊपर गया, इसने रिएक्शन क्लियर किया अपसाइड का। ठीक है, तो इस तरीके का अपडेट आपको होल डे मिलता है। देख सकते हैं कोटक बैंक भी मैंने आपको बताया था और कोटक बैंक ने यहाँ से लगभग सेवनटीन एट्टी सेवन एट्टी नाइन के आसपास का हाई लगाया। ओके, तो इसने भी अच्छा मूव दिखाया। या फिर दोस्तों विप्रो की बात करेंगे तो विप्रो में अभी टारगेट नहीं आया है। और यहाँ पे मैंने आपको दो बजे के आसपास में क्रूड अपडेट किया था, आप देख सकते हैं क्रूड ऑयल में दोस्तों बहुत अच्छा अपसाइड मूव देखने को मिला। तो whole day live market update आपको यहाँ मिलता है, आप चाहें तो इसको ज्वाइन कर सकते हैं Nivesh academy official Telegram channel को। कोई भी बाय सेल का टिप्स नहीं दिया जाता है, ओनली यहाँ पे चार्ट सेंड करते हैं, उस चार्ट को देख करके आप समझ सकते हैं, ट्रेड बना सकते हैं। ओके, थोड़ा सा आपको नॉलेज लेना होगा क्योंकि आपको पता चल पता होना चाहिए मॉर्निंग स्टार पे बाय करते हैं या सेल करते हैं, किस पैटर्न पे क्या करना है वो आपको थोड़ा सा जानना होगा। और इसके लिए आप चाहें तो वीडियो देख सकते हैं, यूट्यूब पे आपको मिल जाएगा दोस्तों हर एक पैटर्न का टोटल 14-15 पैटर्न है और 15 से 20 मिनट का एक वीडियो है। ठीक है, तो आप चाहें तो डिटेल में देख भी सकते हैं। अब यहाँ पे मैं बात करना चाहूँगी निफ्टी के बारे में, निफ्टी कल क्या कुछ कर सकता है। तो कल के लिए 25,000, यहाँ देखिएगा 25,200 क्या है, इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है। यदि ये ब्रेक होता है तो ये कोशिश करेगा 25,300 जाने का, मतलब 270 300 तक जा सकता है, 25,270 से 25,300। तो यहाँ पे क्या होगा, रेजिस्टेंस ब्रेकआउट पे बाइंग अपॉर्चुनिटी हो सकती है। और वहीं पे शॉर्ट कवरिंग कब होगा, यदि ये 25,300 के ऊपर जाता है then there is chances of heavy short covering. Okay, तो यहाँ पे क्या करना आपको, मार्केट ओपन होने के बाद आपको देखना है क्या ये 25,200 के ऊपर सस्टेन करता है, यानी यदि सस्टेन करता है तो इंट्राडे में बाय साइड का ट्रेड बना सकते हैं। और 25,300 यदि ब्रेक होता है तब तो और भी अच्छा अपसाइड देखने को मिल सकता है। ठीक है, अब यहाँ बात करना चाहूंगी बैंक निफ्टी के बारे में। तो बैंक निफ्टी में आज यहाँ पे बुलिश डोजी फॉर्म हुआ है, मीन्स कि बहुत बड़ा मूवमेंट देखने को नहीं मिला है। लगभग बात करेंगे तो आप 200-250 पॉइंट ही इसने आ, मतलब मूवमेंट दिखाई, एक रेंज जो है ना 200-250 पॉइंट का ही है बैंक निफ्टी में। ओके, अब दोस्तों बैंक निफ्टी क्या किया, आपको दिया, थोड़ा सा देखे, देखेंगे तो बाइंग का मौका दिया था, ये भी मैंने आपको अपडेट कर दिया था। आपको ले चलते हैं यहाँ पे फिफ्टी टाइम फ्रेम पे, ठीक है। यहाँ पे इंट्राडे में क्या हुआ देखिए, चार्ट सब कुछ आपको बता देता है, बार बार आपको यही समझाते हैं, ठीक है। यहाँ पे क्या था, एक पैटर्न था, इसको कहते हैं piercing pattern, okay. Piercing inverted hammer आप इसको बोल सकते हैं। यहाँ पे पियर्सिंग पैटर्न फॉर्म हुआ था और आफ्टर दैट आप देख सकते हैं एक अच्छा मूव देखने को मिला। मीन्स इसने टारगेट दे दिया, बहुत बड़ा टारगेट नहीं था, छोटा टारगेट था, बट इंट्राडे में इनफ था, इसने दे दिया, ओके। अब दोस्तों यहाँ पे कल के लिए बात करना चाहूंगी, देखो आज तो काफी मतलब ये एक रेंज में था, बहुत बड़ा मूव इसने नहीं दिखाया, ठीक है। अब कल क्या होगा यहाँ पे देखिएगा, थोड़ा सा मैं याद दिलाना चाहूंगी, मैंने कहा था यदि निफ्टी क्या कर सॉरी यदि बैंक निफ्टी यहाँ पे 51,007 लगभग ये था आपका 749, ठीक है, 749 ब्रेक करता है तो यहाँ से कहाँ जाएगा, fifty two thousand, fifty two thousand three hundred तक ये जा सकता है। बट आज क्या हुआ, गैप डाउन हुआ, उसको ब्रेक ही नहीं किया, तो इट्स ओके, कोई दिक्कत नहीं है। अब क्या होगा, अब देखिए कल अपसाइड में आपका डिस्टेंस हो गया 51,470 से 51,500 और डाउन साइड में 51,300। मात्र ये क्या है, 200 पॉइंट का रेंज है। इस बीच में आपको कुछ भी नहीं करना, समझिएगा। यदि सपोर्ट के पास में गैप डाउन ओपन करता है मार्केट, यहाँ पे near this bullish candle form करता है या फ्लैट ओपन होने के बाद में एक डीप लेता है और सपोर्ट लेता है, तो ये होगा क्या, बाइंग जोन होगा। ब्रेक होगा तो ही आपको बेचना है, अदरवाइज बेचना नहीं है, ठीक है। ये बाइंग जोन होगा या फिर रेजिस्टेंस ब्रेकआउट 51,300 सॉरी 500 के ऊपर रेजिस्टेंस ब्रेकआउट पे आप बाय साइड का ट्रेड बना सकते हैं। हाँ, बहुत ज़्यादा गैप अप या गैप डाउन होता है तो वहां पे आप देखो कि इंट्राडे में डायरेक्शन क्या हो रहा है, क्या रह रहा है, मीन्स कि मतलब यहाँ से बाउंस बैक करा या फिर गिरावट होगी तो आपको पता चल जाएगा, ठीक है। फिलहाल मैं यहाँ पे बोलना चाहूँगी कि रेंज ब्रेकआउट पे ही ट्रेड बनाइए, क्योंकि आप लोग मैक्सिमम लोग ऑप्शन में ट्रेड करते हो तो वहाँ पे क्या होता है ना, ऑप्शन बायर को बिल्कुल मूवमेंट चाहिए तो या तो अपसाइड मूव करेगा तो ट्रेड बनाइए, या फिर या ब्रेकडाउन पे या सपोर्ट ले तो ये होगा एक अच्छा लेवल होगा ट्रेड करने का। दोस्तों कल के वीडियो में मैंने कुछ स्टॉक के बारे में बात किया था, लाइक टीसीएस और आईटी के बारे में स्पेशली कहते हैं कि आईटी में आज गिरावट हो सकती है और हुई भी। आप देखो किसी भी आईटी स्टॉक उठा के तो सभी में करेक्शन देखने को मिला है। वहीं पे भेल के बारे में बात किए थे, भेल में भी गिरावट देखने को मिली है। ओके, तो कल के दिन किस स्टॉक में मूवमेंट देखने को मिल सकता है, तो यहाँ पे मैं बात करना चाहूंगी विप्रो के बारे में, आईटी के बारे में ही। रीजन क्या है, तो आईटी में मतलब विप्रो के अंदर आज गिरावट, अच्छी गिरावट हुई है और यहाँ पे देखेंगे तो इसने क्या किया, इसका लो ब्रेक नहीं किया।
दस पैसे से एसएल हिट नहीं हुआ है, सेव हो गया है। तो कल यदि यहीं पे फ्लैट ओपन होता है 519 या 518 के आसपास में, तो एक अच्छी बाइंग अपॉर्चुनिटी होगी, छोटा सा एसएल होगा और यहाँ से ये 525 से 527 के आसपास का हाई दिखा सकता है। इसके अलावा अभी भी बर्जर पेंट है या दोस्तों एसबीआई कार्ड है, ये सारा क्या है बाय ऑन डिप में, क्योंकि लॉन्गर टाइम फ्रेम पे मंथली में इनमें पैटर्न फॉर्म है ड्यू टू दिस. ओके दोस्तों, यहाँ बोलना चाहूँगी एक वेबिनार होने वाला है, उसके लिए आप रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। थ्री आवर का वेबिनार होगा, काफ़ी कुछ सीखने को आपको मिलेगा। ओके, तो आप लोग रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं, लिंक आपको मिल जाएगा। आशा करते हैं आज के वीडियो से काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल पे न्यू है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्ते।